लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।
हेलो स्टूडेंट, आज का जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं Le Chatelier principle. Le Chatelier principle analytical chemistry का इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसमें हम जो इसका प्रिंसिपल है ये बेस है केमिकल इक्विलिब्रियम पर। केमिकल इक्विलिब्रियम की अगर हम बात करें, जो reaction product to reactant and reactant to product अगर चेंज हो रही है तो उससे हम किस टाइप से लिखेंगे। Le Chatelier principal जो थे उन्होंने जो इक्विलिब्रियम जो होते हैं reactant and product, product to reactant जो बनाया जाता है, if a system at equilibrium is subjected in the change of one or more variable, variable that means यहाँ पे बात हो रही है कि अगर रिएक्शन रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट बनता है तो कंसंट्रेशन, टेम्परेचर, प्रेशर और नंबर ऑफ मोल्स में जो इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहे हैं रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट में जो भी कंसंट्रेशन है वो डिपेंड करती है मॉलिक्यूल्स की नंबर ऑफ मोल्स पर, टेम्परेचर पर और प्रेशर पर। तो जो रिएक्शन होगी तो उसका क्या इफेक्ट होगा हम इस Le Chatelier principal में पढ़ेंगे। जैसे जो इसके पहले का टॉपिक था हमने पढ़ा था इक्विलिब्रियम होता क्या है, इक्विलिब्रियम का जो कॉन्सेप्ट था उसकी जो थ्योरी थी वो देखी थी। अब ये जो टॉपिक हम देख रहे हैं कि इक्विलिब्रियम का जो यूज़ है केमिस्ट्री में, फिजिकल केमिस्ट्री में जो रिएक्शन होती है उसे हम कंसंट्रेशन, टेम्परेचर और प्रेशर के थ्रू किस टाइप से समझेंगे। रिएक्शन के एक एक टॉपिक को हम देखेंगे कि जो रिएक्शन होती है, अगर कोई भी रिएक्शन की अगर हम बात करें तो सपोज जैसे नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो रिएक्शन होगी ये होगी NH3। तो जो भी स्टेट होती है डिपेंड करती है ये मोल्स की संख्या पर, 1 मोल, 1 मोल एंड 2 मोल। तो जितने मॉलिक्यूल्स इस रिएक्शन में हम ले रहे हैं ये इसकी कंसंट्रेशन होगी, सांद्रता होगी। ये सांद्रता को हमने लॉ ऑफ मास एक्शन के, एक्शन के थ्रू समझा था, द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम के द्वारा ये समझा था। ये जो रिएक्शन, ये जो Le Chatelier principal हम पढ़ रहे हैं ये आगे का टॉपिक है, जिसमें जो भी सिस्टम है जिसमें रिएक्शन हो रही है, अभिक्रिया हो रही है, तो उसमें हम कंसंट्रेशन, टेम्परेचर और प्रेशर तीनों का होना जरूरी होता है। जो भी मॉलिक्यूल शिफ्ट हो रहे हैं उसके इफेक्ट को हम कहते हैं Le Chatelier principal.
ये डिपेंड करता है कि जो मॉलिक्यूल हैं, जो, अ, रिएक्टेंट हैं, वो किस बेस के होंगे। इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन रिएक्टेंट, मतलब जो भी रिएक्टेंट हम यूज़ कर रहे हैं गैस फेस में है, सॉलिड है या फिर वो, अ, अदर कोई स्टेट में है, तो ये कंसंट्रेशन रिएक्टेंट कहलाएँगे। इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर डिपेंड करती है अभिक्रिया की दर तापमान पर। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो मॉलिक्यूल्स की संख्या गेन होगी या लेस होगी, ये डिपेंड करेगा टेम्परेचर पर। Effect of pressure and volume, जैसे अगर कोई प्रेशर है तो प्रेशर देने पर कोई भी मॉलिक्यूल, अ, में जो चेंजेस होते हैं, जैसे वॉल्यूम की बात अगर की जाए तो टेम्परेचर का बढ़ना और घटना कोई भी अभिक्रिया के लिए, रिएक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि अगर प्रेशर कम कर रहे हैं या वॉल्यूम, अ, प्रेशर अगर इंक्रीज हो रहा है तो वॉल्यूम कम होगा, अगर प्रेशर लेस हो रहा है तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा। तो यहाँ पर अलग-अलग इफेक्ट को हम, अ, ब्रीफ में समझेंगे। अ, इफेक्ट ऑफ कैटालिसिस, कैटालिसिस का मतलब है कि अगर रिएक्शन की स्पीड को कोई रिएक्टेंट बढ़ा रहा है, product to reactant and reactant to product, तो कैटालिसिस पर डिपेंड करेगा। That means reaction की स्पीड को, अ, अगर बढ़ा रहा है या रिएक्टर, रिएक्शन जो है वो कम हो रही है तो उसे हम कहेंगे इफेक्ट ऑफ कैटालिसिस। अगर हम रिएक्शन की बात करें, कोई भी अगर फिजिकल रिएक्शन है, इनऑर्गेनिक रिएक्शन है, ऑर्गेनिक रिएक्शन है, तो effect of adding of inert gas, अगर कोई भी इक्विलिब्रियम, अ, अगर रिएक्शन है बैकवर्ड और फॉरवर्ड, तो इसे हम देखेंगे कि अगर इनर्ट गैस है तो रिएक्शन, अ, का स्पीड कितना कम होगा, रेट ऑफ रिएक्शन कितना होगा, टेम्परेचर कितना होगा, और डिपेंड करती है मॉलिक्यूल्स की संख्या पर। तीसरा जो लास्ट हम देखेंगे, कंसंट्रेशन की अगर हम बात करें, अ, टेम्परेचर की अगर हम बात करें, प्रेशर और कैटालिसिस की बात करें, तो ये सब ओवरऑल एक रिएक्शन में भी हम देख सकते हैं। अलग-अलग टाइप्स की जो रिएक्शन होती है, एक्सोथर्मिक, एंडोथर्मिक, सभी डिपेंड, अ, सभी रिएक्शंस का अपना अपना एक अलग कंसंट्रेशन होता है, टेम्परेचर होता है। ये डिपेंड करता है बैकवर्ड और फॉरवर्ड रिएक्शन। जैसे सपोज यहाँ पे मैंने लिखा है कोई रिएक्शन, अ, कोई रिएक्टेंट है यहाँ पर, इसे हम कहेंगे रिएक्टेंट, और यहाँ पे बन रहा है सी प्लस डी, जिसे हम कहेंगे प्रोडक्ट। ये डिपेंड करता है रेट ऑफ रिएक्शन या जो भी इसकी कंसंट्रेशन है, जिसे हम केसी से, अ, लिखते हैं। जैसे सपोज यहाँ पे ए और बी है, रिएक्टेंट है, तो ये चेंज हो रहा है प्रोडक्ट में, तो इसे हम कहेंगे केसी। और केसी जो होता है ये, अ, जो रिएक्शन की कंसंट्रेशन है उस पर डिपेंड करेगा। जो रेट ऑफ कंसंट्रेशन है इसे हम केसी से प्रदर्शित करते हैं या रिप्रेजेंट करते हैं। केसी एक ऐसा, अ, ले चैटेलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग जो भी प्रोडक्ट अपॉन जो रिएक्टेंट होते हैं उसे हम केसी से, अ, रिप्रेजेंट करते हैं। और केसी जो ऐसा, एक ऐसा वेरिएबल है जिसे हम कह सकते हैं कि रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट अगर कंसंट्रेशन बढ़ रही है या कम हो रही है तो उसे हम केसी से प्रदर्शित कर सकते हैं। इक्विलिब्रियम का जो कॉन्सेप्ट हम पढ़ रहे हैं LA CHATELIER PRINCIPAL के अकॉर्डिंग, ये इफेक्ट करता है इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन अगर हम कोई भी रिएक्टेंट ले रहे हैं तो फॉरवर्ड और बैकवर्ड डायरेक्शन में होगी। जैसे एन एच थ्री की अगर हम बात करें तो एन टू और थ्री एच टू ये दोनों गैस फॉर्म में हैं और ये जो प्रोडक्ट बनाएंगे three N H three ammonia gas form में होंगे। सबसे पहले अगर हम केस फर्स्ट की बात करें तो if the concentration of reactant N two is increase, that means यहाँ पे जो रिएक्टेंट है वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन अगर बढ़ती जाएगी तो प्रोडक्ट में चेंजेस होंगे और ये रिएक्शन फॉरवर्ड रिएक्शन कहलाएगी। दूसरी केस की अगर हम बात करें, if the concentration of product N H three is increase, अगर एन एच थ्री का परसेंटेज बढ़ता है प्रोडक्ट का तो ये बैकवर्ड रिएक्शन होगी। अगर हम इस रिएक्शन को दो समरी के रूप में अगर हम एक लिखा है मैंने समरी, तो अगर इसे समरी के फॉर्म में हम देखें, increase in the concentration of any reactant, अगर रिएक्टेंट इंक्रीज हो रहा है तो शिफ्ट the equilibrium concept अगर हम पढ़े तो ये डायरेक्शन होगा फॉरवर्ड डायरेक्शन। अगर हम प्रोडक्ट की बात करें, प्रोडक्ट अगर इंक्रीज हो रहा है, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ रही है, सांद्रता अगर बढ़ रही है, तो ये shift the equilibrium in reverse direction, इसे हम बी डब्ल्यू आर भी कह सकते हैं, बैकवर्ड डायरेक्शन भी कह सकते हैं। तो ये जो इक्विलिब्रियम का हम आज कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, ये इफेक्ट जो कंसंट्रेशन है ये डिपेंड करेगी प्रोडक्ट और जो रिएक्टेंट है इसकी कंसंट्रेशन पर। कंसंट्रेशन अगर इंक्रीज होती है तो प्रोडक्ट और रिएक्टेंट में फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन होगी और डिपेंड करेगी केसी पर। केसी यहाँ पर रेट ऑफ कंसंट्रेशन है जिसे हम लॉ ऑफ मास एक्शन में पढ़ चुके हैं। दूसरे इफेक्ट की अगर हम बात करें, टेम्परेचर अगर इंक्रीज होता है या कम होता है, डिक्रीज होता है, तो हम दो टाइप्स से LA CHATELIER PRINCIPAL को समझ सकते हैं, exothermic and endothermic. Exothermic reaction जो होती है जिसमें प्रोडक्ट हीट के फॉर्म में होगा एंड जो रिएक्शन है वो एंडोथर्मिक रिएक्शन में जो हीट है वो रिएक्टेंट के फॉर्म में होगी। अगर हम बात करें एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक रिएक्शन को, तो इसमें इसको इस टॉपिक को हमने पहले भी पढ़ा है डिटेल में, तो आप इसे उस क्लास में अच्छे से समझ सकते हैं। ये जो टेम्परेचर है LA CHATELIER PRINCIPAL के अनुसार जो इंक्रीज होगा टेम्परेचर, जब इंक्रीज होगा टेम्परेचर तो एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी। एंडोथर्मिक रिएक्शन में जब दोनों टेम्परेचर अलग-अलग फॉर्म में बढ़ रहे हैं तो ये फेवर करेगी फॉरवर्ड रिएक्शन का, और जब टेम्परेचर हो रहा है, बढ़ रहा है, अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो ये होगी बैकवर्ड रिएक्शन। अगर ये डिक्रीज हो रहा है टेम्परेचर तो एंडोथर्मिक रिएक्शन जब होगी तो इसे हम बैकवर्ड रिएक्शन कहेंगे, और जब डिक्रीज होगा और एक्सोथर्मिक रिएक्शन का फॉर्म होगा तो ये फेवर करेगी फॉरवर्ड डायरेक्शन का, फॉरवर्ड रिएक्शन का। टेम्परेचर जो फेस इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट होता है, या बात करें फिजिकल में फेस इक्विलिब्रियम, आयनिक इक्विलिब्रियम और केमिकल इक्विलिब्रियम, ये थ्री टाइप्स के जो इक्विलिब्रियम कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं, इसमें टेम्परेचर का बहुत इंपॉर्टेंस होता है। टेम्परेचर अगर बढ़ रहा है या कम हो रहा है तो ये रिएक्शन फास्ट होगी या स्लो होगी। एक्सोथर्मिक में जो रिएक्शन होगी, एंडोथर्मिक में ये हीट पर डिपेंड करेगी और हीट से ही हम बता पाएंगे कि ये reactant to product and product to reactant equilibrium में चेंज हो रही है। नेक्स्ट जो हम इफेक्ट पढ़ रहे हैं, प्रेशर का इफेक्ट पढ़ रहे हैं इक्विलिब्रियम कॉन्सेप्ट के लिए। अगर रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट बना रहे हैं तो प्रेशर जो होता है ये डिपेंड करता है मोल, नंबर ऑफ मोल्स पर। जैसे नाइट्रोजन गैस फॉर्म में है तो यहाँ पर सबसे पहले इफेक्ट में हम देखेंगे कि इक्विलिब्रियम का जो कॉन्सेप्ट हम पढ़ रहे हैं, यहाँ पे प्रेशर में जो फेस हम ले रहे हैं, जो स्टेट ले रहे हैं मॉलिक्यूल्स की, वो गैस फॉर्म में होगी। जो गैस मटेरियल है इसमें वन मोल हम नाइट्रोजन ले रहे हैं और थ्री मोल हम यहाँ पे हाइड्रोजन ले रहे हैं। जो one mole hydrogen three mole hydrogen के साथ रिएक्ट करता है तो ये जो डायरेक्शन में अमोनिया गैस बनेगी ये भी गैस फॉर्म में होगी। हमें पता है कि जो हेबर प्रोसेस है सबसे ज़्यादा इसमें प्रेशर की आवश्यकता होती है, टू हंड्रेड ए टी एम जो एटमॉस्फेयर प्रेशर होता है इसका A T M pressure Haber's process में हम देखते हैं कि जो अमोनिया बनती है वो टू मोल बनेगी। That means जितना प्रेशर हम अप्लाई करेंगे उतना ही प्रोडक्ट हमारा बनेगा। तो जो यहाँ पे रिएक्टेंट हम ले रहे हैं, अगर मोल्स की संख्या बढ़ा दी जाए, प्रेशर को अगर हम बढ़ा दें तो प्रेशर बढ़ने पर मोलों की संख्या भी बढ़ते चली जाएगी। नंबर ऑफ मोल्स इंक्रीज होंगे तो जो भी प्रोडक्ट है उसका परसेंटेज भी बढ़ जाएगा। अगर हम दूसरे प्रोडक्ट की बात करें, जो दूसरा प्रोडक्ट है ये भी वन मोल है और बनने वाला जो प्रोडक्ट है ये भी टू मोल है। That means यहाँ पे फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों डायरेक्शन में रिएक्शन हो रही है। तीसरे इफेक्ट की बात करें हम, लास्ट इफेक्ट की बात करें, effect of catalysis on equilibrium. अगर हम बात करें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की, तो जब हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, अगर कैटेलिसिस यहाँ पर कोई भी प्रेजेंट है तो ये टू एच टू ओ बनाएगा। That means reaction की स्पीड को ये इंक्रीज कर देगा या फिर डिक्रीज कर देगा। तो स्पीड, जो रिएक्शन की स्पीड है reactant to product and product to reactant, तो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी हो सकती है और बैकवर्ड डायरेक्शन में भी हो सकती है। आज का जो हमारा टॉपिक था ले चैटेलियर प्रिंसिपल, उसमें हमने उसके इफेक्ट देखे, इसके एप्लीकेशंस भी देखे कि कौन-कौन से रिएक्शन में किस टाइप का इफेक्ट होता है, टेम्परेचर, कंसंट्रेशन और जो कैटालिसिस होते हैं, प्रेशर होता है, इसके अकॉर्डिंग किस टाइप से इक्विलिब्रियम में जो फेज होते हैं वो कैसे चेंज होते हैं। Thank you.